हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ सब लोग बढ़िया होंगे और सबकी तैयारी भी बहुत बढ़िया से चल रही होगी। तो गाइज़ मेरा नाम है आकांक्षा कुमार और मैं आपका स्वागत कर रही हूँ SSC Adda247 channel पे। और मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जिसमें हम बात करेंगे फाउंडेशन कोर्स की। फाउंडेशन कोर्स शुरू होने वाला है। काफ़ी दिनों से बच्चे मुझसे सवाल कर रहे थे, मैम आप पेड क्लासेस में कब पढ़ाओगी? तो गाइज़ अब वो वक्त आ गया है जब हम जुड़ सकते हैं अपनी पेड क्लासेस में भी, जब हम जुड़ सकते हैं अपने बैच में। तो गाइज़ जैसा कि आपको पता ही है, यूट्यूब पर हम लोग करते हैं मॉक की प्रैक्टिस, बट कॉन्सेप्ट कहाँ से करेंगे, नोट्स कहाँ से मिलेंगे, तो वो आपको कहाँ से मिलने वाले हैं, वो मिलने वाले हैं आपको इन पेड क्लासेस से ही। तो गाइज मैं आपको बता देना चाहती हूँ, बहुत ही नॉमिनल सा अमाउंट देके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको सारे ही सारे नोट्स बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। तो गाइज जैसा कि आपको पता ही है, Unlock Success with Adda247 offer अभी लाइव है। आपको हर एक स्टडी मटेरियल पे 77% ऑफ मिल रहा है, तो इसको यूटिलाइज करिए। और यूटिलाइज क्यों करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो आइए मैं आपको कुछ सवालात कराती हूँ जिससे कि आपको पता चलेगा कि वहाँ पे जब फाउंडेशन बैच शुरू होगा तो हम कैसे पढ़ेंगे। तो एक तो सब चीज़ सिलेबस वाइज चलेगी, वहाँ पे ध्यान रखना। सिलेबस वाइज मतलब जैसे पहले हम लोग वोकैबलरी पढ़ेंगे। वोकैबलरी में जैसे वोकैबलरी शुरू कैसे करनी है आप लोगों को, रूट वर्ड्स पढ़ाऊंगी, कॉमन कंफ्यूजेबल वर्ड्स पढ़ाऊंगी। तो गाइज ध्यान रखो ये सारी चीज़ें, क्योंकि यूट्यूब पे थोड़ा मुश्किल हो जाती हैं पढ़ानी बहुत डिटेल में, वहाँ पे हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे कितने सफिक्स होते हैं, कितने प्रीफिक्स होते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पे पता चलेंगी। ठीक है, कॉमन कंफ्यूजेबल वर्ड्स क्या होते हैं, किस तरीके से यूटिलाइज होते हैं, है ना। फिलर्स के लिए हम कौन कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हैं या पैराजम्बल्स के लिए कौन कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ हो सकती है, तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं वहाँ पे। उसके अलावा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग। ऑल्दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन काफ़ी सारे एसएससी एग्जाम्स में आता नहीं है, बट एक बार आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ लेते हो तो आपकी अंग्रेजी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बेटर हो जाती है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एक ऐसा टॉपिक है जिसको अगर आप पढ़ोगे तो आपकी ओवरऑल जो English है वहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सुधार आने वाला है, तो उस पर थोड़ा फोकस रहेगा। ग्रामर के एक एक रूल, एक एक टॉपिक की हम वहाँ पे बात करेंगे। तो आप आपको मैं बताती हूँ हमारे साथ जुड़ना कैसे है, बट जुड़ने से पहले मैं आपको कुछ सवाल बताना चाहूँगी, कुछ सवाल कराना चाहूँगी। अब ये देखो, ये क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे आया, a snake in the grass. अब ये क्वेश्चन देखो, फाउंडेशन कोर्स में ऐसे क्वेश्चन कराए जाएंगे जो ज़्यादातर हर एक एग्जाम में देखे जाते हैं, हर एक एग्जाम में होते हैं। तो एक सेशन जो ईडियम पे रहेगा, तो आपको मैं बताऊंगी ईडियम क्या होते हैं, ईडियम अलग कैसे होते हैं एडेजिस से, ईडियम अलग कैसे होते हैं आपके बेसिकली प्रोवर्ब से, क्योंकि प्रोवर्ब और एडेज हमारे यहाँ आते नहीं हैं, बट जैसे जो बच्चे हिंदी पढ़ते हैं उसमें लोकोक्तियाँ वगैरह आती हैं, तो ये सब हम बात करेंगे कि कौन सा ईडियम पढ़ना है, कौन सा ईडियम छोड़ना है, है ना, कौन सा ईडियम करना है। तो बेटा उत्तम सिंह, वैकेंसी तो देखो अभी एमटीएस की पाँच तारीख को एग्जाम, पाँच को एग्जाम होने वाला है, एमटीएस का एग्जाम होने वाला है, जीडी की वैकेंसीज ऑलरेडी आउट हैं। तो बेटा अगर आप ऐसी बातें कर रहे हो तो फिर तो आपको शायद नॉलेज नहीं है इस सब चीज़ों की। तो ऑलरेडी भाई देखो वैकेंसीज हैं अलाइंड, आगे भी फ्यूचर में भी हमें ये पूरी उम्मीद है कि जल्दी जल्दी वैकेंसीज आनी शुरू होंगी। और ध्यान रखो, अगर ये फाउंडेशन बैच आप करते हो तो आप कोई भी एग्जाम जहाँ पे English आ रही है, Maths आ रही है, Reasoning आ रही है या फिर आपकी जीएस आ रही है, उसके लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ये आपका फाउंडेशन नाम ही इसलिए क्योंकि आपको फाउंडेशन देगा। ऑल एसएससी एग्जाम्स के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, इसके अलावा आईबी का जो एग्जाम होता है, आ, है ना, इसके अलावा तुम्हारा बेसिकली एफसीआई का एग्जाम्स निकलता है, तो वो सारे एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट। तो चलिए गाइस इसका आंसर देना शुरू करो। This is the snake in the grass. अब मैं वहाँ पे आपको ये बताऊंगी, ये CHSL में भी आ चुका है, ये स्टेनोग्राफर के एग्जाम में भी आ चुका है और CGL में तो काफ़ी बार देखा जा चुका है। तो सेलेक्टेड क्वेश्चंस जो आपको सिलेक्शन पाने में हेल्प करेंगे वो यहाँ पे हम करने वाले हैं। और अ स्नेक इन ग्रास जो छुपा हुआ होता है, अब देखो इसको समझने का तरीका देखो, तो इसी तरीके से, क्योंकि देखो जब हम लोग कोर्सेज पढ़ाते हैं वहाँ पे क्या होता है, टाइम होता है हमारे पास। जैसे यूट्यूब में तो एक के बाद एक क्लासेस होती है, वहाँ पे क्या है, टाइम है, आप क्लास को एक घंटे से डेढ़ घंटे कर सकते हो, दो घंटे कर सकते हो, जब तक बच्चों के डाउट क्लियर नहीं होंगे तो फोकस डाउट पे रहता है वहाँ पे, है ना। जबकि यूट्यूब पे हम इतना डाउट का देखो मैं तो कोशिश करती हूँ लूँ डाउट, बट कई बार होता है बहुत सारे बच्चे आ जाते हैं तो डाउट लेने थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं। तो गाइज देखो क्या क्या होना चाहिए, यहाँ पे देखो क्या होना चाहिए। देखो तो भाई अगर रेलवे की हम बात कर रहे हैं तो DFCCIL का भी फॉर्म मतलब एग्जाम आने वाला है भाई। तो ये तो बात है, देखो नौकरियां कम आ रही हैं, बट ऐसा नहीं है ना नौकरियां आ ही नहीं रही हैं और ये सोच के बैठ के रह जाओगे कि नौकरी तो आ ही नहीं रही है, हम क्यों क्यों पढ़े, पढ़ाई क्यों करनी है, तो फिर तो बेटा आपका कोई कुछ नहीं कर सकता, फिर आप लोगों का कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर आपने ये दिमाग में सोच ही लिया है कि भाई हमें पढ़ाई करनी नहीं है, नौकरी तो कभी आएगी नहीं, तो ऐसा नहीं है, नौकरियाँ आती हैं तो फिर आती हैं। जैसे GD की इतनी सारी वैकेंसी आई तो भाई उसको भरना चाहिए था आपको, है ना। MTS का फॉर्म आया उसको भरना चाहिए था आपको। अब आगे स्टेनोग्राफर का फॉर्म की उम्मीद है तो भाई स्टेनोग्राफर भरिए आप, बट उसके लिए तैयारी तो चाहिए ना। अब ऐसा थोड़ी आप बैठे रहे, आप लोग बैठे रहे कि भाई फॉर्म आएगा फॉर्म आएगा फिर हम पढ़ेंगे फिर हम पढ़ेंगे, तो ऐसा नहीं होता है ना। वो बच्चा जो पहले से ही तैयारी कर रहा है, हमारे साथ इतने सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, वो तो आगे निकल जाएगा, फिर आप यही कमेंट करते रहोगे। तो आंसर देखो भाई, snake is hidden in the grass, जो वो चीज़ें छुपी हुई होती हैं। स्नेक जो होता है वेनमस होता है, वेनमस मतलब होता है जहरीला, तो जहरीला आदमी जो कि छुपा हुआ हो, जैसे हिंदी में क्या बोलते हैं, आस्तीन का सांप। अब कावर्डली डरपोक होता है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। लो एंड मीन, मीन का मतलब रिसोर्स होता है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता, है ना। एंड अनरिलायबल पर्सन बिल्कुल अच्छा ऑप्शन है, ठीक है, ये रख सकते हैं हम इसको। आई हिडन एनिमी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। तो देखिएगा भाई यहाँ पे राइट आंसर कहाँ होना चाहिए, a snake in the grass. A snake in the grass वो आदमी जो आपके पीठ पीछे वार करता है। अब देखो यहाँ पे दो अच्छे ऑप्शन मेरे पास, सी और डी। बट गाइस यहाँ पे क्या होता है, फिक्स्ड मीनिंग होता है, ठीक है, फिक्स्ड मीनिंग होता है। अब इस मुहावरे का या इस ईडियम का फिक्स्ड मीनिंग क्या है, इसका फिक्स्ड मीनिंग है अनरिलायबल पर्सन, जो आपको बिट्रे कर देता है, ठीक है, जो आपको बिट्रे कर देता है, जो छुपा हुआ होता है, जो बिट्रे आपको धोखा दे देता है। अब यही चीज़ आपको वहाँ पे बहुत ही डिटेल में पढ़ाई जाएगी और इसी तरीके से पढ़ाई जाएगी कि भाई हाँ आ हिडन एनिमी क्यों नहीं हुआ आंसर, सी क्यों हो गया आंसर, ठीक है। चलिए गुड आफ्टरनून जी, वेलकम जी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एंटोनिम ऑफ इलिसिट। अब देखो कुछ बच्चों को एंटोनिम का ही मतलब नहीं पता होता। एंटोनिम का मतलब होता है अपोजिट, ठीक है, अपोजिट होता है एंटोनिम का। एंटोनिम का मतलब या विलोम शब्द होता है। इलिसिट वो चीजें होती हैं जो इलीगल होती हैं। अब बताओ भाई इसका आंसर बताओ, अपोजिट क्या होना चाहिए। देखो अपोजिट क्या होना चाहिए आपका, इलीगल का अपोजिट आंसर। चलो भाई बताओ। Thank you भाई Manish Kumar ji, thank you. Class का टाइम बेटा पाँच से छः बजे है, पाँच से छः बजे जीडी आज मॉक करने वाले हैं, धमाधम चालीस क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं मॉक में। तो वो एमटीएस के भी काम आएंगे, वो स्टेनोग्राफर के भी काम आएंगे और जीडी के लिए तो इंपॉर्टेंट हो ही जाते हैं। तो गाइज आंसर देखो, इलीगल हो जाएगा आंसर। अच्छा ये तो इलीगल तो इसका सिनोनिम हो गया, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। इलीगल और अनलॉफुल दोनों सिनोनिम हो गए, और इलेजिटिमेट मतलब नाजायज, ये भी सिनोनिम हो गया। आंसर लॉफुल हो जाएगा इसका, आंसर वुड बी लॉफुल, क्योंकि हमें क्या ढूंढना था, हमको ढूंढना था इसका एंटोनिम, ठीक है। लेजिटिमेट मतलब जायज होता है और इलेजिटिमेट होता है नाजायज, तो ये भी चीज़ देखो, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एंटोनिम ढूंढना है अबंडेंट का। एंटोनिम अभी फिर से बता देती हूँ, विलोम शब्द को बोलते हैं एंटोनिम, विलोम शब्द को। और अबंडेंस, अबंडेंस का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा, वो चीज़ें जो ज़रूरत से ज़्यादा होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं अबंडेंस। आपको अपोजिट ढूंढना है तो अपोजिट बताइए, क्योंकि एंटोनिम में काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है। आप देखो एक एक वर्ड को डिस्कस करेंगे, एक एक वर्ड का आंसर हम वहाँ पर बताएंगे, तो यही चीज़ होती है। क्योंकि देखो अगेन देखो मैं यही चीज़ बोलती हूँ, यूट्यूब पे भी क्वालिटी देते हैं हम लोग, बट क्या होता है यहाँ पे टाइम नहीं होता डाउट सॉल्व करने का और चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करने का। इसीलिए बार बार हम बोलते हैं कि भाई आप आओ, आप हमारे साथ पढ़ो, आप कोर्स लो, ठीक है। वरना देखो यार दो हज़ार रुपये का आपको अगर कोर्स मिल रहा है तो उसमें तो कुछ फ़ायदा नहीं है ना। दो हज़ार रुपये तो ऐसी ऐसी एक एक सब्जेक्ट पढ़ने के लग जाते हैं, वहाँ पे आपको सारे सब्जेक्ट मिल रहे हैं और सबसे बढ़िया टीचर्स मिल रहे हैं आपको। तो गाइज देखो कूपियस, कूपियस का मतलब होता है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, ठीक है। फिर इसके बाद प्लेंटीफुल, प्लेंटी is also ज़्यादा, ठीक है। एम्पल, एम्पल is also ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। आंसर क्या हो जाएगा, स्कार्स। स्कार्स होता है कम, किसी चीज़ की कमी, या फिर हम लोग करते हैं मीगर, है ना, तो मीगर इसका सिनोनिम हो सकता है, मीगर इज कम या फिर कमी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आओ भाई, the house remain dash for long time. House जो है वो खाली रहा, ठीक है, हाउस जो है वो खाली रहा काफी समय तक। तो खाली के लिए एक वर्ड लगाना है आपको, खाली के लिए एक वर्ड लगाना है आपको। चलिए भाई आइए, हम्म चलो भाई, उत्तम सिंह, सुनील, मनीष, देहाती छोरा, अभिषेक कुमार, वेरी गाइस। चलो भाई, abundant love to you, very good, abundance of love to you, ठीक है, इस तरीके से बोलेंगे हम आपको बहुत सारा प्यार देना चाहते हैं, सम्मान देना चाहते हैं, तो abundance of love to you, abundance of respect to you, ठीक है। चलिए गाइस, तो देखिएगा, इविक्टेड का मतलब होता है निकाल देना, निकाल देना, जैसे निष्कासित कर देना, निकाल देना, घर से निकाल देना, इविक्ट कर देना। एम्प्टी मतलब खाली, जनरली ये किसके लिए यूज होता है, एम्प्टी जो है वो जनरली प्लेस के लिए यूज होता है, एम्प्टी बॉटल हो जाती है, एम्प्टी कंटेनर हो जाता है, बट घर के लिए हम वेकेंट यूज करते हैं। गाइज ये ध्यान रखो, ब्लैंक मतलब खाली होता है, खाली जगह, जैसे ये ब्लैंक है, ये खाली जगह है, मेरे सामने आंखों के अं-, आ, सामने अंधेरा छा गया, मैं ब्लैंक हो गई। तो यहाँ घर के लिए हम लोग खाली के लिए हम यूज करते हैं वेकेंट, एम्प्टी यूज नहीं हो सकता इस केस में, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, इट इज इंपॉर्टेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो भाई यही फायदा होता है, देखो आज मैं वैसे ही पढ़ा रही हूँ जैसे मैं कोर्सेज में पढ़ाती हूँ, जिसमें क्या नाम है, जैसे हमारे पेड बैच में चलता है, यहाँ पे मैं वैसे ही आपको दिखा रही हूँ, एक डेमो देख लो आप ये, ठीक है। तो आपकी स्पोकन English भी इंप्रूव होगी है भाई, ये ध्यान रखना। सिनोनिम ढूंढना है, सिनोनिम मतलब पर्यायवाची। रेडियंस, रेडियंस का मतलब चमक, क्रीम आती है ना कि आपके चेहरे पे रेडियंस ले आएगी, है ना, चमक ले आएगी। हाइलाइटर लगाती हैं लड़कियां, चमक आ जाती है, तो रेडियंस इज चमक। आपको चमक का सिनोनिम यानी पर्यायवाची ढूंढना है। तो देखो भाई, डेप्थ का मतलब गहराई होता है, रेडनेस हो जाता है, मुहासे हो जाते हैं तो लाल लाल हो जाता है ना मुंह, रेडनेस हो जाता है। ड्राइनेस आंसर हो नहीं सकता, तो ये पड़ा बचा मेरे पास आंसर स्पार्कल, ठीक है। इसके लिए एक और वर्ड यूज होता है, that is gleam, ठीक है, ग्लीम चमकीला, ग्लीम इज चमकीला, ग्लीमिंग, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। आइए भाई, this is the next question. अब ये ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन है। I have already sent send you the email, ठीक है, मैंने तुम्हें ऑलरेडी ईमेल सेंड कर दिया है, ठीक है। I have send you the email, तो हैव के साथ हम लोग कौन सा, कौन सी फॉर्म लगाते हैं वर्ब की, ये बताओ। और अकॉर्डिंगली ये क्या है, आपको इंप्रूव करना है इसको, इस पार्ट को अकॉर्डिंगली इसको इंप्रूव कर दो, ठीक है। तो भाई हैव के साथ कौन सी फॉर्म लगती है, अब ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की बात कर रहा है, वो चीज़ें जो पास्ट में अभी अभी हुई हैं, वो चीज़ें जो पास्ट में अभी अभी हुई हैं और उनका इंपैक्ट आप अभी तक फील कर पा रहे हो। तो गाइज आंसर बताओ क्या होना चाहिए, what should be the right answer option. Sparkle का मतलब होता है वो चीज़ें जो चमकीली होती है, चमक होती है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा झंझनाती हुई चमकदार, ठीक है, वो चीज़ें होती हैं। जैसे ग्लिटरी, ग्लिटरी होता है चमकदार, ठीक है। तो गाइज इसका राइट आंसर ऑप्शन बताइए, हैव के साथ हम कौन सी वर्ब की फॉर्म यूज करते हैं और यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बताओ क्या होना चाहिए। भाई very good, I have already sent, ठीक है, हैड जो पास में चीजें हो चुकी हैं, और हैड कहाँ पे यूज होता है, जब दो एक्शंस होते हैं और दोनों एक्शन पास्ट में हो चुके होते हैं, बट पहला एक्शन पहले होगा, उसके खत्म होने के बाद दूसरा एक्शन होगा। तो यहाँ पे इसमें तो ये जा नहीं सकता, सेंडिंग हो नहीं सकता, आंसर I have sent हो जाएगा, तो यहाँ पे सेंट लगेगा ना कि सेंड लगेगा, ठीक है। This is important, I have already sent, मैंने भेज दिया है ईमेल तुमको, तो भेज दिया है, अभी अभी भेज दिया है। तो guys right answer option is option number one. I already sending गलत है क्योंकि वो कॉन्टिन्यूअस में चलेगा, तो ये ध्यान रखो, ठीक। तो ये छह क्वेश्चन मैं इसीलिए लेके आई थी आप लोगों को बताने के लिए कि क्या फ़र्क होता है बैचेस में जो हमारे यूट्यूब सेशन से अलग होते हैं और वहाँ पे लाखों बच्चा हमारे साथ जुड़ता है। तो गाइज उन लाखों बच्चों की तरह जिन लोगों ने अपनी सक्सेस को अनलॉक कर लिया है, आप भी कर सकते हो। एक लाख से ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब आपको बच्चों को प्रोवाइड कर चुका है अड्डा 247। आपको सिंपली क्या करना है, अड्डा 247 की वेबसाइट पे जाना है या फिर आपको क्या करना है, फ़ोन में अड्डा 247 की ऐप डाउनलोड कर लेनी है।
जैसे ही आप वेबसाइट पे जाओगे आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, स्क्रॉल करना है, एसएससी चूज करना है। जैसे ही आपने एसएससी चूज किया, आप किसी भी प्रोडक्ट पे चले जाओ, एसएससी जीडी, एसएससी CHSL, किसी भी प्रोडक्ट पे आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा SSC Complete Foundation Batch, जिसमें सारे टीचर्स आपको दिखेंगे, है ना। ये ऑल एसएससी एग्जाम जो कि 2021-22 के एसएससी एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि फाउंडेशन नाम है भाई इसका, बिल्कुल बेस से पढ़ाएंगे। जिस बच्चे को सीएटी कैट लिखना आता है उस बच्चे के लिए ये बैच है। केवल अगर आपको कैट लिखना आता है, केवल आपको ये पता है नाउन क्या होते हैं, ये आपके लिए नाउन भी बताऊंगी मैं भाई, नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, वो कैप कैसे पढ़ोगे। तो ये बैच उन बच्चों के लिए जो कहते हैं हम English में बिल्कुल जीरो हैं, या हम Maths में बिल्कुल जीरो हैं, या हम Reasoning में बिल्कुल जीरो हैं, तो सारे टीचर बिल्कुल एकदम बेसिक टू एडवांस आपको पढ़ाने वाले हैं यहाँ पे। तो इस बैच पे जैसे ही आपने क्लिक किया, आपको ई बुक मिल रही है जिसपे कंप्लीट चीज़ें आपको मिलेंगी और 240 घंटे की लाइव क्लासेस, 6 महीने की वैलिडिटी है। टाइम 14 सितंबर से ये बैच शुरू हो रहा है जिसमें आप मेरे साथ पढ़ सकते हो। काफ़ी बच्चों को था मैम आपके साथ पढ़ना है, तो भाई मेरे साथ पढ़ सकते हो यहाँ पे। और देखो सीईटी रिलेटेड बुक्स मिलेंगी आपको, सीईटी से रिलेटेड ही यहाँ पे क्या होगा आपका सेशन चलेंगे, ठीक है। मान लो सीईटी जब लागू होता है, मान लो नोटिफिकेशन आता है और कुछ और उसमें चेंजेस होते हैं, तो वो ये बैच अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगा, तो आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, सिंपली क्या करना है, बैच पे जाना है और यहाँ पे देखो आपको क्या मिलेगा, दो सौ चालीस घंटे की लाइव क्लासेस जिसमें आपके डाउट्स भी क्लियर होते हुए जाएंगे, अनलिमिटेड डाउट क्लियर करेंगे आपकी सारी फैकल्टी। उसके बाद क्या करेंगे, आपको वीडियो जो है वो चौबीसों घंटे अवेलेबल होंगी, तो आप कभी भी पढ़ सकते हो उसको, ठीक है। स्ट्रैटेजी बताएंगे किस तरीके से आपको स्ट्रैटेजी बनानी है और सारी एग्जाम को ये कवर कर लेगा, SSC CHSL, CPO, Stenographer, है ना, CGL, सबको कवर करेगा ये गाइस। इसकी कीमत है मात्र और मात्र seven hundred seven thousand one hundred ninety nine rupees, but इतने नहीं देने हैं आपको, आपको सिंपली मेरा कोड यूज़ करना है और seventy seven percent off discount पे इस कोर्स को ले लेना है। कैसे लेना है मैं बताती हूँ आपको। सिंपली क्या करना है, आपको Buy Now पे क्लिक करना है। जैसे ही आप Buy Now पे क्लिक करोगे आपसे पूछा जाएगा आपका नाम, फोन नंबर और ईमेल आईडी। फिर आप यहाँ पे मेरा कोड एंटर करेंगे, that is Y three two zero. अब देख रहे हो HAPPY यूज करने से पचहत्तर परसेंट का ऑफ मिल रहा है, बट वाई थ्री टू जीरो जो मेरा कोड है उसको यूज करने से आपको मिलेगा सेवेंटी सेवन परसेंट का ऑफ। तो ये बैच स्टार्ट हो रहा है भाई सोलह सितंबर से, तो अभी मतलब आप लोग मेरे साथ यहाँ पे जुड़िए और मेरे साथ पढ़िए भाई, और अपने जो एग्जाम्स हैं उनको क्लियर करो भाई। English से कोई डर नहीं लगेगा, ये मेरी गारंटी है आप लोगों को, ठीक है। तो सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट गाइज यहाँ पे मिल रहा है आपको। जैसे ही आपने ये कोड लगाया, आप अप्लाई करेंगे तो ये क्या हो गया, फीस जो हो गई seven seven thousand one hundred ninety nine से ये फीस हो गई one thousand six hundred fifty five rupees या one thousand six hundred sixty five fifty six rupees हो जाएगी ये ओवरऑल, अगर हम ओवरऑल टोटल करें तो, ठीक है। इसको आप कैसे भी पे कर सकते हो, आप debit card, credit card, UPI, net banking, कैसे भी। इस मात्र ये जो फीस है sixteen hundred fifty रुपीज़ इसको पे कर सकते हो और सारी चीज़ें, सारे सब्जेक्ट बेसिक टू एडवांस पढ़ सकते हो छः मंथ की वैलिडिटी के साथ। अब बच्चा कहेगा मैम छः मंथ्स में तो हो सकता है हमारे एग्जाम ना हो, ठीक है, तो भाई एक और चीज़ है आपके लिए, आप भैया दिमाग की बत्ती जलाओ। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे महापैक, अभी ये वैलिडिटी वाला ऑफर नहीं है इस पे, पहले वैलिडिटी वाला ऑफर था, कल तक यहाँ पे 12 प्लस 12 मंथ की वैलिडिटी मिल रही थी। तो भाई जिन्होंने ये ऑफर छोड़ा है उनको तो भाई बहुत ही ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखो सत्ताईस सौ से ज़्यादा मॉक्स, दो हज़ार घंटे की लाइव क्लासेस, सात हज़ार घंटे के आपको वीडियो लेक्चर्स मिल रहे हैं और आपको बारह सौ ई बुक्स मिल रही हैं। और गाइज ध्यान रखो ये बैच बारह महीने तक वैलिड है और सारे आपको जो आ, हमारा SSC Foundation Batch है सारे बेनिफिट आपको इस बैच में मिलेंगे। सीधे आपको Buy Now पे जाना है और ये नाइन थाउजेंड एटी नाइन रुपीज़ आपको नहीं देने हैं। यहाँ पे आपको ये सारे बैचेस कवर करेगा ये, ठीक है। आपको सिंपली कितना देना है यहाँ पे वो भी मैं बता देती हूँ, उससे पहले आपको बताती हूँ जितने कोर्सेज आ रहे हैं। फाउंडेशन बैच इंक्लूडेड है, पराक्रम बैच इंक्लूडेड है, ज्ञान गंगा बैच इंक्लूडेड है, स्टैटिक जीके का जो बेसिकली कैप्सूल है वो इंक्लूडेड है इसमें, है ना। CGL टीयर टू का जो बैच आया है वो भी इंक्लूडेड रहेगा इसमें, सारी टेस्ट सीरीज, सारे मॉक सोल्यूशन, सारी ई बुक, रिकॉर्डेड सेशन। और ये देखो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पोकन English की क्लासेस, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की क्लासेस भी मिलेंगी आपको यहाँ पे। तो जो बच्चा कहता है ना कि देखो हम सरकारी नौकरी करना चाहते हैं बट हम English बोलना सीखना चाहते हैं, ठीक है, तो डबल वैलिडिटी नहीं है गाइज, ये ध्यान रखो, डबल वैलिडिटी खत्म हो चुकी है, डबल वैलिडिटी नहीं है अभी, ठीक है। आपको मिलेगा ये केवल बारह महीने के लिए, तो डबल वैलिडिटी खत्म हो चुकी है। यही देखो नुकसान होता है, देखो इतने मन से मैंने डबल वैलिडिटी बताया था आपको, है ना, और आप लोगों ने फिर उसको यूटिलाइज नहीं करा, तो डबल वैलिडिटी अब खत्म हो चुकी है। ये काटते हुए मुझे बड़ा दुख हो रहा है, इसीलिए मैंने ये रखा है ना, क्योंकि मुझे बताना है आपको कि आपने कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ मिस करी है। बारह प्लस बारह महीने मिलते हैं आपको, बट आपने ये मिस किया है, तो ये इसीलिए मैंने स्पेशली रखा है दिखाने के लिए कि आपसे ज़्यादा दुख मुझे हो रहा है, है ना। तो ये जैसे ही आप मेरा कोड यूज़ करोगे आपको ये मिल जाएगा बैच जो नाइन थाउजेंड एटी नाइन रुपीज़ का है, ये टू थाउजेंड नाइन्टी रुपीज़ में, केवल two thousand nineteen rupees ninety rupees में ये बैच मिल जाएगा आपको। एंड गाइज ध्यान रखो, आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगी, अगर आप ऐप से परचेज करते हो एक परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। ऐप पे अगर आप अपनी प्रोफाइल कंप्लीट कर देते हो आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं, उससे एक परसेंट का डिस्काउंट और मिलता है, तो लगभग सेवेंटी नाइन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ऐप से परचेज करिए, कॉइन्स यूटिलाइज करिए और मेरा कोड जो आपको सामने दिख ही रहा है वाई थ्री टू जीरो यूज करो और सिक्सटीन से बैच शुरू हो रहा है। तो आइए पढ़िए मेरे साथ और सक्सेस को अपनी कीजिए अनलॉक मेरे और अड्डा टू फोर सेवन के साथ। तो गाइज सारे ही टीचर बहुत कमाल पढ़ाते हैं, आपको पता ही है, सब लोग यूट्यूब पे जुड़े ही हुए हैं, जिसमें चाहे अतुल सर हो गए, उसमें चाहे वर्षा मैम हो गई, उसमें चाहे हो गए आपके आशुतोष सर, है ना, अक्षय सर हो गए, भृगु सर हो गए। तो भाई सारे ही जो टीचर्स हैं बहुत ही बेहतरीन है, सबके साथ जुड़ने का एक गोल्डन मौका है। बिल्कुल एक नॉमिनल अमाउंट में जो फाउंडेशन कोर्स है वो हमारा कितने का है, केवल और केवल sixteen hundred fifty six रुपीज़ का। और अगर आपको ऑल एसएससी एग्जाम के लिए बारह, ये जो है सिक्स महीने, सिक्स मंथ तक वैलिड है। और अगर आपको महापैक लेना है तो वो टू थाउजेंड नाइन्टी रुपीज़ का है, ये जो है कि ये बारह महीने तक वैलिड है। तो एक जो भी आपको लगता है, जो भी आपको सही लगता है इनमें से वो लीजिए। मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है, आपको महापैक लेना चाहिए क्योंकि उसमें सारे एग्जाम आपके कवर होंगे होंगे तो बेसिकली आपके फाउंडेशन बैच में भी, बट ये ट्वेल्व महीने तक वैलिड रहेगा, ट्वेल्व मंथ्स तक वैलिड रहेगा। तो भाई एक अच्छी अच्छी बेसिकली आप क्या करो, एक अच्छा बेसिकली डिसीजन लो, अपनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है उसको अवेल करो और सोच के मत बैठो कि जब एग्जाम आएंगे तब देखा जाएगा। तो एग्जाम आएंगे उससे पहले सब लोग तैयारी कर चुके होंगे, हम लेट हो जाएंगे। लेट नहीं होना है गाइज। तो भाई अगर आपको देखो लेट नहीं होना है तो एक तो आप कोर्स ज्वाइन कर लो और यूट्यूब की क्लास तो करनी करनी है पाँच से छः बजे। आज हम मॉक करने वाले हैं एसएससी जीडी एग्जाम के लिए, जो कि एमटीएस के लिए भी आपका यूजफुल होगा। एमटीएस का एग्जाम बहुत जल्दी आने वाला है तो एमटीएस के लिए भी बहुत यूजफुल होने वाला है ये मॉक। तो आज शाम को पाँच से छः बजे जुड़ना मत भूलिएगा। तो गाइज मेरी तरफ से इतनी इन्फॉर्मेशन आज के लिए आपको। जल्दी हम मिलेंगे पाँच से छः बजे, तब तक के लिए यहीं बने रहो चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि किसी ना किसी बच्चे को तो ज़रूरत होगी ना इस चीज़ की, उस तक पहुंचा दो जो बच्चा पढ़ने वाला है। अगर आप भी इसी तरह से नीडी हो, अगर आपको लगता है मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आई है तो लाइक और शेयर करो और जल्दी से एनरोल कर लो। कोड बस याद रखना, मेरा कोड यूज़ करके मेरे साथ जुड़ जाओगे और बढ़िया तरीके से, धनाधन तरीके से English को पढ़ेंगे, बेसिक टू एडवांस, और बाकी सारे सब्जेक्ट भी पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिए guys, thank you so much. यहीं बने रहिए इस चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और इंपॉर्टेंट चीज़, पाँच से छः बजे जुड़ना है एसएससी जीडी मॉक के लिए। तब तक के लिए bye guys, take care, have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।